बिग बॉस से निकलने के बाद सभी कंटेस्टिंड ने बहुत सारे इंटर्व्यूज दी और उन इंटर्व्यूज में उनसे कई तरीकी के सवाल पूछे गए कभी दुश्मिनों के बारे में तो कभी दोस्तों के बारे में ऐसे में शिफ ठाकरे ने अपनी दोस्त MC स्टान के बारे में क्या बोला ये जानते हैं मेरे साथ यानि एडिमा के साथ ओल्लियों चली खजाना शिफ ठाकरे से एक इंटर्व्यू के दरान कई कुश्शन्स किये गए उसमें से सबसे पहला कुश्शन जो था वो ये था कि अगर अर्चना इस शो का हिस्सा नहीं होती तो आपकी जर्णी कैसी होती the most expected answer जो हम लोग imagine कर सकते हैं वो ये हो सकता था कि smooth होती लेकिन उन्होंने ऐसा जवाब नहीं दिया उन्होंने ये बोला कि अगर अर्चना इस शो का हिस्सा नहीं होती तो शो बहुत जादा बोरिंग हो जाता कोई मस्ती मजाख नहीं रहता, entertainment नहीं रहता तो ये देख के बहुत अच्छा लगा जनता को और हम सब को बहुत अच्छा फील हुआ कि किस तरीके से शिफ ठाकरे को इस चीज की acceptance है कि अर्चना इस पूरे शो की एक entertainment पीस थी इसके अलावा शिफ ठाकरे से एक और question पूछा गया, वो ये था कि MC स्टैन ने कई बार औरतों के उपर बहुत गलत सलत कमेंट करे हैं लेकिन आपने उनसे कभी भी उन चीजों के लिए नहीं का, MC स्टैन कई बार smoking के लिए प्रियांका को बोल चुके थे कि लड़कियों के smoke करती है, ये बोला, उन्होंने कई बार ये भी बोला कि ये मैं औरत से जगड़ता नहीं हूँ इस तरीके के स्टेट्मेंट्स बोले, एक बार स्रिजिता ने इस बात के लिए MC स्टैन से confront भी किया था कि आप औरतों से नहीं जगड़ा करते हैं, उसका मीनिंग क्या है, आप क्या कहना चाहते हैं पर तब भी शिफ ने कभी भी ना MC स्टैन को इस चीज के लिए समझाया है और नहीं कभी किसी चीज के लिए टूका इस question को सुनने के बाद शिफ ने बहुत ही diplomatically इसका answer दी और उन्होंने बोला कई बार ऐसा होता है कि हर इनसान अलग अलग तरीके का होता है और उसकी जो personality है मैं उसको change कभी नहीं करना चाहता था, वो जैसा है, वो वैसा ही रहके खेला और आज उसके पास trophy भी है अगर ऐसा कुछ comment उन्होंने किया था और लोग उनको बुरा लगता तो trophy उनके पास नहीं होती साथ में उन्होंने ये भी बोला कि वो मेरे बहुती प्रिये दोस्त थे, उस बीच में उनको इस तरीकी की चीजों के लिए टोकना मुझे सही नहीं लगता और हर इनसान की personality ये जैसी उनकी थी वैसी ही उन्होंने दिखाई और आज trophy लेके बैठे हुए है और साथ ही में उनसे खत्रों के खिलाडी के लिए भी पूछा गया निम्रित के साथ काम करने पे भी question पूछा गया कि निम्रित का और आलिवालिया के साथ आपको कोई music video का offer आया है क्या जिसके answer में शिव ने बोला कि हाँ उनको कई सारी videos का offer आया है लेकिन वो बड़े नाम का बेट कर रहे हैं और कुछ बड़े नाम भी लिए जैसे उनों ने बोला अरजीत सिंग, साथ में नेहा ककर, बाच्छा, इन तीन लोगों के नाम लिए और बोला कि अगर इन में से कोई हमें अप्रोच करता है अपनी music video का हिस्सा बरने के लिए तो हम साथ में music video करते हुए नजर आएंगे शिफ्ताकरी का नाम आ रहा था कि वो खत्रों के खिलाड़ी करने वाले हैं लेकिन इस बात का भी कोई confirmation नहीं आया है कि वो करेंगे की नहीं पर उन्होंने लाइफ के दौरा नहीं जरूर बताया कि खत्रों के खिलाड़ी को आपर उनके पास आया है लेकिन confirmation कोई नहीं दी बर साथ में उन्होंने ये भी बोला कि वो बड़े पर्दों पे जल्द ही लोगों को नजर आएंगे उनके फैंस के लिए काफी exciting news है तब तक के लिए आप देखते रहेंगे चली खजाना अगर अभी तक आपने चली खजाना को सब्सक्राइब नहीं किया तो तो रद करिए थांकी